अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।
नेताजी पर योगी का सियासी वार, ओवैसी के नाम पर साधा निशाना। नेताजी को लेकर टिप्पणी से सपाई नाराज। योगी बोले, अब जप रहे हैं राम नाम। कहा, ओवैसी भी आ जाएंगे रास्ते पर। उत्तर प्रदेश की राजनीति और आरोपों का चोली दामन का साथ है। अक्सर राजनेता एक दूसरे पर आरोप लगाते रहते हैं और अपनी सियासी जमीन को मजबूत करने की कोशिश करते हैं। कभी सपा बीजेपी पर निशाना साधती है तो कभी बीजेपी कांग्रेस को निशाने पर लेती है। अब ओवैसी की एंट्री के बाद बीजेपी विपक्षी दलों पर हमलावर है। CM योगी आदित्यनाथ ने ओवैसी पर निशाना साधने के चक्कर में सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव को निशाने पर लिया और जो टिप्पणी की उसके बाद सियासत में उबाल देखने को मिल रहा है। सपा संरक्षक पर योगी की टिप्पणी के बाद सपा नेताओं में गुस्सा देखने को मिल रहा है और सपा नेताओं का कहना है कि योगी जी आरोप लगाने और तंज कसने से कुछ नहीं होगा, आप अपनी सरकार का हिसाब दीजिए और बताइए कि अपराध इतना क्यों बढ़ रहा है। दरअसल योगी आदित्यनाथ ने सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव पर नाम लिए बिना निशाना साधते हुए कहा कि ये लोकतंत्र है, यहां जनता सबको रास्ते पर ले आती है। राम भक्तों पर गोली चलाने वाले लोग आज कह रहे हैं कि राम हमारे हैं, यानी हमारा आंदोलन सही था, हम सत्य के मार्ग पर हैं। बहुत जल्द ओवैसी जैसे लोग भी मानेंगे कि राष्ट्र के प्रति, हिंदुत्व के प्रति भारतीय जनता पार्टी की वैचारिकी ही सत्य है। जल्द ही वो भी हमारे नजरिए को सत्य मानेंगे। ओवैसी जैसों को भी बोलना पड़ेगा कि भारत माता के प्रति जो हमारी भावना है वो सही है। वहीं इस मौके पर योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश में पुलिस की एनकाउंटर नीति को सही बताते हुए पिछली सपा सरकार को घेरने की कोशिश करते दिखाई दिए। मुठभेड़ में मारे जा रहे अपराधियों से जुड़े सवाल पर सीएम योगी ने कहा कि पुलिस या निर्दोष लोगों पर कोई गोली चलाएगा तो हम हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठ सकते। एक समय था जब यूपी में पुलिस आगे भागती थी और अपराधी पीछे दौड़ता था। आज वो रूप है कि पुलिस को देखकर अपराधी रुख बदल लेता है। फिर भी अगर कोई दुस्साहस करता है तो फिर जोरदार भिड़ंत भी होती है। जो लोग अपराध और अपराधियों के हिमायती हैं, जिनके निहित स्वार्थ हैं, वही कभी फेक न्यूज, कभी फर्जी मुठभेड़ का राग अलापते हैं। सीएम योगी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में कोई चीज फेक नहीं है, सब ट्रांसपेरेंट है।
सीएम योगी ने कहा कि आज UTTARPRADESH में कोई पलायन नहीं हो रहा। 15 साल तक कैराना और कांधला समेत एक दर्जन कस्बों से व्यापक पलायन हुआ। अब बीते 3 साल से सब वापस आ गए हैं। उन्होंने दंगों की राजनीति करने वालों को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि दंगा किसी की समस्या का समाधान नहीं, इसमें होने वाला जान माल का नुकसान देश राष्ट्रीय क्षति होती है। आज यूपी के हर नागरिक को इसका एहसास है। हर व्यक्ति मानता है कि बीजेपी की सरकार में सुरक्षा है और अगर कोई सरकार आई तो फिर से अपराध का बोलबाला हो जाएगा। Bureau report, MEDIAHALCHAL.